नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूँ अम्बरीश शुक्ल। मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और जो लोग क्वालिफाई हुई हैं वो लोग फॉर्म भरते होंगे। फॉर्म भरने में कई बाधाएँ आ रही थी, सबमिट नहीं हो रहा था, एरर आ जा रहा था, तो आज बहुत कुछ स्थिति ठीक है। आप फॉर्म भरना चाहें तो आज भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट की अपडेट भी आपको देते चले। सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, तो सुप्रीम कोर्ट की जो डेट है वो टल चुकी है। अब ये डेट जो है वो 21 तारीख को ये केस लग सकता है आपका, मतलब 21 मई को ये तिथि होगी और इसकी सुनवाई 21 मई को है। कौन करेंगे? सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से अपनी बात को रखेंगे। तो नाम एक बार फिर सुन लीजिए, बहुत ही बड़ा नाम है और बहुत सारे केस इन्होंने जीते हैं। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। आपको एक और ख़ास बात बता दूँ कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मामले को दोनों तरफ से सुनवाई हो, इसके लिए अभी तक सुप्रीम कोर्ट में तीन कैविएट दाखिल हो चुकी है। जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन कैविएट दाखिल हो चुकी है कि कोई भी निर्णय देने से पहले दोनों पक्षों को सुने जज साहब, उसके बाद ही निर्णय दे। तो मामला काफ़ी पेचीदा बन चुका है। 21 तारीख को सुनवाई होगी, तीन कैविएट भी है, तो स्वाभाविक है कि तीनों पक्षों को उसकी सूचना दी जाएगी, कोई भी निर्णय एक तरफा नहीं दिया जाएगा। थोड़ी सी ये प्रक्रिया ज़्यादा दिन तक चल सकती है, ऐसी संभावना है। लेकिन इसी बीच एक और उलझाने वाली बात यह है कि इस पर स्टे भी मिल सकता है, स्टे भी मिल सकता है, लेकिन पैरवी जोरदार होनी चाहिए। अगर पैरवी जोरदार होती है तो 20 से 25 परसेंट की संभावना है कि सुप्रीम कोर्ट इस पे स्टे दे सकता है, लेकिन ये बहुत ही कम चांस बन रहा है कि उस पर कोई स्टे आए। बहरहाल अभी आपको इन सारी चीज़ों से दूर रहना है, क्या हो रहा है होने दीजिए। अभी तो मौका है कि आप अपने अपने ज़िलों का चयन करिए, पूरे फॉर्म को भरिए, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह को कंप्लीट करिए। आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई दिक्कत है तो उसके लिए एक एफिडेविट बनवा लीजिए और इससे ज़्यादा कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जो लोग इसके अभ्यर्थन में पर्याप्त नहीं है, अर्थात तो वो किसी न किसी कारण इससे पीछे रह रहे हैं या उनमें कोई कमी है या उन्होंने कोई बात छिपाई थी या कोई तथ्य सही नहीं है, तो उनको काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग नहीं लेना चाहिए।
तो प्रक्रिया को पूर्ण करिए। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अब इक्कीस तारीख को नए मोड़ पर आपको दिखाई देगी और तब तक काउंसलिंग काफ़ी हद तक हो चुकी रहेगी। तो अभी का ये है कि काउंसलिंग में जो सुप्रीम कोर्ट है वो रोक नहीं लगाएगा। अगर मामला गंभीर होता है और दोनों तरफ से अच्छी पैरोकार और अच्छी बहस होती है तो यह अंदेशा लगाया जा रहा है कि वो स्टे ले लेगी नियुक्ति के लिए। मतलब आपका रिजल्ट फाइनली आ गया है, काउंसलिंग पूरी हो गई है, लेकिन नियुक्ति पत्र के लिए वो स्टे दे सकती है कि जब तक यहाँ पर पूरी सुनवाई नहीं हो जाती तब तक नियुक्ति पत्र न बांटे जाए। तो नियुक्ति पत्र पर थोड़ा सा संशय है और बाकी कोई स्थिति बुरी नहीं है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सुप्रीम कोर्ट में भी डबल बेंच के फैसले को दोहराया जाना संभव है। बहरहाल ये बात तो अब स्वयं माननीय उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के सारे प्रसंगों को देखते हुए लिए जाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। बाकी किसी समस्या से परेशान हैं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आज मैं शाम को लाइव रहूँगा, तो लाइव सेशन में आप सबसे बातचीत होगी। तो आप सब चाहें तो शाम सात बजे मैं लाइव रहूँगा और आपसे रूबरू होऊंगा और आपसे बातचीत करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।